चलो बेटा अगला प्रश्न शुरू करते हैं। देखो अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, क्या दिया है? One plus tan square A upon one plus cot square A बराबर होगा किसके? जल्दी बताओ किसके बराबर होगा। तो हमें तुक्का नहीं लगाना है, हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। और सॉल्व कैसे करेंगे? एकदम इजी मेथड से करेंगे सॉल्व। और देखो सिंपल, जब भी कभी भी इस तरीके का क्वेश्चन मिले, जब भी इस तरीके का क्वेश्चन आए तो आप क्या करेंगे, पहले उसको साइन और कॉस की फॉर्म में चेंज करेंगे। देखो यहाँ पे जो आंसर आ रहा है वो टेन, कॉट और सेक आ रहा है या फिर माइनस वन आ रहा है, ठीक है। तो देखते हैं क्या आता है हमारा आंसर। तो one plus tan square A को लिख सकते हैं one plus sine square A upon cos square A लिख सकते हैं बेटा। सिमिलरली नीचे क्या लिख सकते हैं, cos square A upon sine square A लिख सकते हैं, इक्वल लगा लें। अब देखो यहाँ पे एलसीएम लोगे कॉस तो cos square A plus sine square upon cos square A, यहाँ लोगे साइन स्क्वायर ए को एलसीएम तो sine square A plus cos square upon sine square A लिख दो जरा। तो क्या होगा, ऊपर हो जाएगा बेटा देखो cos square A plus sine square A upon cos square A upon sine square A plus cos square A upon sine square A. अब देखो ये दोनों तो आपस में या तो काट दो टर्म्स को, है ना, या तो इन दोनों को काट दो या फिर ये भी वन हो जाएगा ये भी वन हो जाएगा। Sine square A plus cos square A क्या होता है, वन होता है, तो दोनों ही वन हो जाएंगे तो वन अपॉन कॉस स्क्वायर हो जाएगा, वन अपॉन साइन स्क्वायर हो जाएगा। साइन को लेके जाएंगे ऊपर, ये टर्म कहाँ जाएगी बेटा आपकी ऊपर, और ये कहाँ टर्म कहाँ आएगी नीचे, है ना। तो क्या हो जाएगा देखो यहाँ बच जाएगा ऊपर ऊपर आपका sine square A into one होगा तो वही वन मतलब वही हो जाएगा, ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए। अब साइन अपॉन कॉस क्या होता है, टेन होता है, इसका मतलब क्या हो गया टेन स्क्वायर ए। तो इसका आंसर कितना आ गया बेटा, टेन स्क्वायर ए आपका आंसर आ गया। जरा मैच करा लो, किसी से मैच कर रहा है, बिल्कुल मैच कर रहा है, मैच कर रहा है किससे, ऑप्शन नंबर डी से। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है बेटा। देखा सिंपल क्वेश्चन, मतलब क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है, अगर आप थोड़ा सा भी दिमाग लगाओगे, थोड़ा सा भी आप दिमाग लगाओगे तो बिल्कुल कुछ भी नहीं दे रखा। मैथ बहुत सिंपल बहुत इजी होती है बेटा, आपको बस ट्रिक लगानी है। और ट्रिक क्या है, ट्रिक क्या है ट्रिग्नोमेट्री के लिए, फॉर्मूले, फॉर्मूले प्लस टेबल की वैल्यूज। वो टेबल की वैल्यूज मैंने बहुत अच्छे तरीके से आपको बता दी है, मेरी जाइए वीडियो में और वहां जाके देखिए कितनी आसान तरीके से मैंने बताया टेबल याद करना। एग्जाम में अगर फिर भी याद ना हो तो मैंने टेबल बनाना इतना इजी तरीके से बताया कि जाना और दो मिनट में एग्जाम में पीछे कॉपी के टेबल बना लेना। और ट्रिग्नोमेट्री से क्योंकि क्वेश्चन आते ही आते हैं, दस नंबर के क्वेश्चन, आपकी दस नंबर की ट्रिग्नोमेट्री आती है एग्जाम में, तो दस नंबर समझ रहे हो, दस नंबर कम नहीं है, बिल्कुल एकदम सही एकदम परफेक्ट आपके दस में से दस ही आएंगे।